उन्होंने बहुत उल्टा सीधा हम लोगों के बारे में भी कहा बस गाल मूँ से गाली नी दी उन्होंने सारे क्रियक्रम कर लिए अगर युख बंद्री होने के नाते जिता फद्र होने के नाते योगी अगर अब सब कहने काम करेंगे बंदूक से अब गोलिया निकलेंगी धुआ नहीं ये समाजपादी पार्टी के विधायक शहजील इसलाम है बरेली की भोजीपुरा विधान सभा से चुनाव जीत कर विधान सभा में पहुचे है और अब उनका ये बयान वाइरल हो गया है जिसमें वो धुआ नहीं बलकि गोली चलाने की बात कह रहे है विधायक बनने के बाद शहजील क्षेत्र में आये थे उनके सम्मान में एक कारेकरम का आयोजन किया गया था यहां वो योगी सरकार पर चुन्चुन कर हमले कर रहे थे इसी बीच उन्होंने योगिया दितनाथ के लिए कहा कि अगर उनके मूँ से आवाज निकलेगी तो हमारी भी बंदूकों से धुआ नहीं बलकि गोलिया निकलेगी अगर उसके मूँ से भी अगावाज निकलेगी तो हमारी भी बंदूकों में से आभी सुझी धुआ निकलेगी बताना जाना आप लोग बिलकुल परिशान होने की घपराने की जरूत नहीं है शेहजील इसलाम ने कहा कि 2017 में विधान सभा में सपा के कम विधायक थे इसलिए योगिया दितनात सदन में उन्हें बुरा भला कहते थे लेकिन अब हम लोगों की अच्छी खासी संख्या है अब 2017 जैसी बात होगी तो हम यानि सपा सदन में ही जवाब देगी शेहजील ने अखिलेश आदफ के हवाले से कहा कि उन्होंने कहा है कि समाजपादी लोग सडकों पर भी लड़ाई लड़ेंगे और सदन के अंदर भी सरकार से लड़ाई लड़ने का काम करेंगे पहले कुछ सेतालिश विधायक थे और सेतालिश में कभी हाउस के अंदर तीस आख कभी पच्चेस आख कर थे और योगी जो की नेदा सदन थे नहों पर उन्होंने बहुत उल्टा सीदा हम लोगों के बारे में भी कहा बस गाज मूँ से गाली नीदी उन्होंने सारे क्रियकर्म कर लिए लेकिन आज हम लोगों की अच्छी संक्या है विपक्स के अंदर वोई परिशानी हो वोई बात हो तो आप हमें बताएं संकठन को बताएं भारतेंता पार्टी अगर कोशिश करेगी उन्माप फैलाने की कोशिश करेगी तो हम भी उसका उतल जवाब देने का काम करें शहजील इसलाम अखिलेश अदफ की सरकार में मंत्री रह चुके हैं इसलिए इन्हें नया नेता कहना ठीक नहीं होगा आगे शहजील ने कहा कि अखिलेश अदफ बबर शेर है परिशान और घबराने की जरुवत नहीं है हम लोग आपके साथ में हैं हमारे सब प्रत्याशियों को एक एक लाख वोट मिले हैं इन्होंने अगर मनमानी करने की कोशिश की तो हम लोग प्रदर्शन करेंगे और सडकें जाम करेंगे कोई जुर्म जाती बरदाश्त नहीं होने देंगे भाजपा अगर उन्मात फैलाने की कोशिश करेंगी तो हम भी उसका मूत और जवाब देंगे